डिफेंड नहीं कर रहा।
मैं यही जानना चाह रही थी ना कि भाई बीएमसी में जब पहले सरकारें थी या बीएमसी में पहले प्रतिनिधि थे तो कितना अच्छा काम हुआ करता था।
मैं प्राची
बस एक छोटा सा कंपैरिजन चाह रही थी ताकि शायना जी से सवाल कर सकूं ना सर।
मैंने ऐसे कभी नहीं कहा प्राची जी।
अब पूछ लेती हूं आपने जो सवाल उठाए। शायना जी, इस बात से तो इनकार नहीं किया जा सकता ना, आपने करोड़ों रुपए खर्च कर दिए, आपने सिल्ट निकाल दिए, आपने नदी नाले साफ कर दिए, आपकी सरकार बड़ी एक्टिव है, उसके बावजूद पानी तो भरा है। क्यों भरा है ये आपको खोजना है और इसका जवाब आपको देना है।
प्राची जी, मैं सच और सिर्फ सच बोलूँगी आपको, क्योंकि मैं यहाँ गोल मटोर करके आपको जवाब नहीं देना चाहती हूँ। हम देख रहे हैं कि मुंबई की परिस्थिति हर साल वाटर क्लॉगिंग, हर साल जब बारिश तो पूरे शहर में स्टैंड स्टिल। अभी मैं तुलना क्यों कर रही हूँ, क्योंकि 10 स्पॉट्स में जो 330 mm बारिश आता है और जो 6 और 7 घंटे के भीतर पूरे शहर वापस बिल्कुल कंट्रोल में, despite the high tide, despite the fact that there have been topography issues. मैं पूछना चाहती हूँ जितने भी लोग यहाँ उपस्थित हैं और जिन्होंने यहाँ देखा है, क्या आप मुंबई की जो बाढ़ एक ढंग से जब बारिश आती है आपने देखा है या नहीं देखा है? जो आपने देखा है तो आपको पता चलेगा कि उद्धव ठाकरे जी के सेना जो बीएमसी में राज कर रही थी वो किस ढंग से भ्रष्टाचार और किस ढंग से हमारे पूरे शहर को डूबने देती। मैं नहीं कह रही हूँ कि ये एक होलिस्टिक सोल्यूशन है, क्योंकि जो आज 481 पंप्स चल रहे हैं, 200 पंप्स रेलवेज के चल रहे हैं, पूरा कोऑर्डिनेशन हो रहा है, फायर ब्रिगेड हो, आर्मी हो, डिजास्टर मैनेजमेंट टीम में खुद कंट्रोल रूम से मुख्यमंत्री, उप मुख्यमंत्री, गार्डियन मिनिस्टर, बीएमसी कमिश्नर सभी काम कर रहे हैं। इसका मतलब नहीं है कि ये एक ट्रॉफी है, ये सिर्फ हमें ये समाधान देता है कि पिछले कई वर्षों में स्थिति बहुत ही खराब था और इस वर्ष बारिश के बावजूद स्थिति थोड़ा कंट्रोल में आया है।
नहीं शायना जी,
लेकिन क्यों? क्योंकि नाला की सफाई हुई है, पंप्स है, जिस ढंग से काम हो रहा है, रेलवेज का जो कोऑर्डिनेशन है।
शायना जी थोड़ा कंट्रोल में आया है, आपने खुद अपने शब्दों में कह दिया है। और अभी चाहे थोड़ा हो या ज्यादा, पानी जब भरता है तो मुंबई की रफ्तार धीमी पड़ती है।
नहीं नहीं नहीं, देखिए आप तुलना करेंगे, तुलना करेंगे।
और जा नहीं नहीं शायना जी, मैं यहाँ तुलना करने अभी नहीं बैठी हूँ, मैं तो सर एक एक करके।
प्राची जी, प्राची जी, मैं आपको चैलेंज देती हूँ, मैं यहाँ चैलेंज देती हूँ, मैं चैलेंज देती हूँ कि वहां बैठ के सिर्फ वो विजुअल्स दिखाना जहां बारिश एट इट्स ऑप्टिमम था।
शायना जी, शायना जी, शायना जी एक मिनट।
आप अभी के विजुअल्स दिखाइए 6-7 घंटे के बाद कैसे पूरे कंट्रोल में सिचुएशन आया है और कैसे तेजी के रफ्तार से शहर चल रही है।
शायना जी, अभी की बात हो चाहे दोपहर की बात हो चाहे सुबह की बात हो, जब पानी भरा है तो आप लोगों से सवाल पूछा जाएगा मैडम। और ऐसी बात नहीं है कि यहाँ बैठकर मैं सिर्फ वही सेलेक्टिव विजुअल दिखा रही हूँ, मेरी टीम भी ग्राउंड पर है और इतने इतने पानी में उतरकर जहां जहां भी आप लोग काम करते हैं, जहां जहां काम नहीं करते हैं, वहां वहां मौजूद रहती है।
7 घंटे में जो कंट्रोल आया है ना, आप मुझे बताइए वाटर क्लॉगिंग और स्टैग्नेशन कहाँ है?
तो ये सिर्फ कह देना कि सेलेक्टिव तस्वीरें दिखाई जा रही हैं, तो जहां पर पानी भरेगा वहां पर आप लोगों से सवाल तो पूछे जाएंगे ना शायना जी।
आप मुझे बताएं कि वाटर स्टैग्नेशन और क्लॉगिंग, प्राची जी, प्राची जी,
ऐड कर लेता हूँ।
ये ये कहने बात तो बिल्कुल बेतुकी बात हो गई ना मैडम।
प्राची जी, आप सिर्फ वो तस्वीर दिखाइए, मैं
हुए बात कर थोड़ा।
एक सेकंड तिवारी जी।
मैं सिर्फ नहीं, मैं सिर्फ ये कह रही हूँ, आप ये ये आप ये विजुअल्स दिखाइए जब बारिश ऑप्टिमम पे था और छः घंटे बाद क्या परिस्थिति है।
हम्म।
आप मुझे बताएं, फ्रीवेज पे कोई क्लॉगिंग, कहीं वाटर क्लॉगिंग, कहीं स्टैग्नेशन, कहीं।
अच्छा चलिए ठीक है।